आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Write the features of Homo habilis and Homo erectus पूछा गया है कि features लिखने के लिए Homo habilis और Homo erectus का तो हम लोग compare करते हैं दोनों category को तो Homo habilis जो है ये originate हुए थे यानि Earth में दिखाई दिये थे around 2.3 say 1.6 million years ago लेकिन erectus जो है इनके साथ साथ parallelly ही evolve हुए थे और ये evolve हुए थे 2 million years ago Homo habilis जाने जाते हैं उनके tool making quality के लिए यानि वो लोग अपना जो defense tool है और साथ ही जो food capture के tools है या पर hunting करने के लिए जो tools है वो यही Homo habilis सबसे पहले बनाने लगे थे और जो stone weapon भी use हुआ था तो यही वो organisms थे Homo habilis जो की सबसे पहले use किये थे stone weapon को वहीं अगर Homo erectus का बात करें तो इनका जो style था या पर इनका जो character था उसके हिजाब से यह लोग चल पाते थे upright यानि यह लोग street movement कर सकते थे लेकिन Homo habilis का बात करें तो यह जो थे यह bend थे सामने के तरफ लेकिन Homo erectus जो है यह एकदम से erect man भी कहलाते थे यह लोग use करते थे proto language जो कि आज के time में बिलकुल भी समझ में नहीं आता है लेकिन वहीं अगर देखे Homo erectus जो है वो drawing के साथ अपना language जो है वो transmit करते थे brain size का अगर बात करें तो happiness का 600 cc cm था लेकिन उसी हिसाब से erectus का बहुत जादा था जो की thousand cubic cm था यानि अगर देखा जाए तो homo erectus जो है यह बहुत ही जादा intelligent था rather than homo habilis वहीं अगर हम लोग character या फिर body structure का बात करें तो body बहुत small था homo habilis में size जो था वो कीतना था 4 to 6 feet इतने चोटे चोटे और चोटे देखे तो इनका today's man जैसा ही इनका body structure था around 8 to 9 feet long arms भी इनके normal थे और यह बहुत जादा ही man-like थे तो यहीं हो जाता है homo habilis और homo erectus का difference basic difference और वहीं अगर homo habilis का बात करें तो इनका structure भी देखे face जो था वो almost prognathus type का था यानि जो poor head था वो सामने forward था jaws भी forwardly projected थे लेगिन वहीं अगर edictus में देखे तो उनका face जो है वो बहुत similar था आज के man से तो यही हो गया है basic difference और यही हम लोग लिख लेंगे प्लासिक्स से ट्वेल से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जाधा students कभर हो सा आज ही डाउनलोड करे doubt net आप या whatsapp कीजे अपने doubts 84444 उपर आज है